बच्चों, आज की इस वीडियो में मैं आपको ग्रामर में एक ऐसा टॉपिक सिखाने वाला हूं जिस टॉपिक का नाम है Noun. बहुत सारे बच्चों को पहचानने ही नहीं आता कि Noun को पहचानते कैसे हैं और इसकी ट्रिक क्या होती है कि ये Noun है करके। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कुछ ऐसी ट्रिक जिससे आप पहचान सकते हो कि ये Noun है या नहीं, और उनके टाइप्स भी बताऊंगा ताकि कोई आपसे एग्जाम्पल के तौर पर अगर कोई पूछे भी तो आपको उस समय बताने आना चाहिए कि ये कौन से टाइप का Noun है। तो वीडियो को ज़्यादा देर नहीं करते हैं, बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और सीखते हैं Noun. तो सबसे पहले Noun, Noun क्या है? Noun एक संज्ञा है। जैसे किसी भी प्राणी, जगह या वस्तु के नाम को क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं। कोई भी प्राणी मतलब कोई भी एनिमल हो, प्लेस हो या थिंग्स हो, तो उस नाम को हम Noun कहते हैं, संज्ञा कहते हैं। जैसे मैं आपको आज इनके टॉपिक्स बताता हूं जो बच्चों को पता ही नहीं होते। तो सबसे पहला हमारा जो टॉपिक है proper noun. देखो, फाइव nouns होते हैं जिनमें फर्स्ट है proper noun, जिसे हम कहते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा, जैसे हिंदी में आपको पहले बताता हूं, व्यक्तिवाचक संज्ञा किसी भी प्राणी, जगह या वस्तु का नाम होता है। व्यक्तिवाचक संज्ञा में क्या होता है? प्राणी, जगह या फिर थिंग्स। जैसे इंग्लिश में क्या कहेंगे हम? Proper noun is the name of creature, place और थिंग। जैसे अगर मैं कोई भी आदमी का नाम लूं, जैसे राम, राम क्या है? मैंने उसका प्रॉपर नाम ले लिया है राम, तो ये एक हमारा proper noun है। जैसे टफी, जैसे कुत्ते होते हैं ना, तो उसमें एक टफी जैसा एक कुत्ते का नाम है टफी, तो एक मैंने उसका नाम लिया जो एनिमल का नाम है, तो वो proper noun है। जैसे देहरादून, देहरादून एक प्लेस का नाम है, मैंने स्पेसिफिक प्लेस का नाम बोला जिसकी वजह से ये proper noun है, व्यक्तिवाचक संज्ञा है। तो ये था हमारा proper noun का एग्जाम्पल। सेकेंड है हमारा Noun जो है common noun है, जिसे हम जातिवाचक संज्ञा बोलते हैं। जैसे इसे हम हिंदी में क्या बोलते हैं? जातिवाचक संज्ञा किसी भी प्राणी, जगह या वस्तु की जाति के बारे में बताता है। Common noun denotes the class of a creature, place और थिंग। मतलब कोई भी जातिवाचक बताता है, मतलब किसी का भी नाम लो लेकिन उसकी जाति बताए, जाति मतलब क्लास बताए। जैसे मैं आपके सामने एक एग्जाम्पल बोलता हूँ, जैसे एक जगह पर मैं रखूं नोकिया का फोन और बाजू में उसके रखूं सैमसंग का फोन, है तो दोनों ही फोन। तो ये हमारी जो जाति है, मतलब जितने भी फोन्स हैं, तो ये फोन हमारा, फोन्स में तो बहुत सारे फोन्स हैं, तो वो हमारा एक common noun है। अगर मैं स्पेसिफिक, अगर मैं नोकिया फोन बोलूं तो ये एक proper noun है, सैमसंग फोन बोलूं तो वो एक proper noun है, लेकिन दोनों फोन है, इसके वजह से ये दोनों को मिलाकर एक common noun होता है क्योंकि दोनों ही फोन है। एक और एग्जाम्पल बताता हूं, जैसे राम है राम है और उसके सामने राजू है, पर लेकिन वो दोनों क्या हैं? वो दोनों ही बॉय हैं, लड़के हैं। तो ये एक जातिवाचक संज्ञा है, ये एक common noun है। तो इससे आपको समझ में आ गया होगा कि ये एक common noun है। नेक्स्ट हमारा जो Noun है Collective noun, जिसे हम समूहवाचक संज्ञा बोलते हैं। ये बहुत सारे बच्चों को डाउट होता है Collective noun में। जैसे समूहवाचक संज्ञा प्राणी के, जगहों के या वस्तुओं के समूह को दर्शाता है। याद करो, समूहवाचक संज्ञा वो होते हैं जो किसी के प्राणियों का या जगहों का या फिर वस्तुओं का समूह बताता है, समूह। जैसे पीपल, पीपल मतलब क्या होता है? लोग होता है। उसमें बहुत सारे लोग होते हैं, बहुत सारे पर्सन होते हैं, जिसकी वजह से वो Collective noun होता है। जैसे क्राउड, क्राउड, क्राउड में भी बहुत सारी भीड़ होती है जिसमें बहुत सारे पर्सन होते हैं, ग्रुप ऑफ पर्सन होते हैं, जिसकी वजह से वो Collective noun होता है। जैसे बैच, बैच में बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं, विद्यार्थी होते हैं, वो उनका समूह होता है, तो उसे हम बैच बोलते हैं। तो बैच वर्ड जो है हमारा वो Collective noun है। तो ये थे हमारे Collective noun के एग्जाम्पल। फोर्थ हमारा है Material noun. Material noun क्या होता है? Material noun मतलब होता है पदार्थवाचक संज्ञा, मतलब कोई एक चीज होगी जिसे पदार्थवाचक संज्ञा हम बोलते हैं। जैसे पदार्थवाचक संज्ञा किसी भी पदार्थ का नाम होता है। जैसे material noun denotes the name of the material. जैसे सोना आपने सुना है, गोल्ड, गोल्ड क्या होगा? वो Material noun होगा। चांदी आपने सुना है, सिल्वर, जो एक Material noun है। तांबा आपने सुना है, कॉपर, जो एक थिंग है जो Material noun में होता है। ऐसे आप ग्लास होता है, लकड़ी होती है, पत्थर होते हैं। तो ये था हमारा Material noun का एग्जाम्पल। लास्ट देखते हैं सबसे अच्छा Abstract noun. Abstract noun वो होता है जिसे हम बोलते हैं भाववाचक संज्ञा, मतलब भाव, भाववाचक संज्ञा, इसके नाम में ही इसका अर्थ है। जैसे भाववाचक संज्ञा वो होती है जिसे हम छू या देख नहीं सकते, सिर्फ महसूस किया जा सकता है। Abstract noun is something that we can't touch और see, we can only feel it. हम लोग सिर्फ उसे फील कर सकते हैं, किससे? बातों से या फिर एक्सपीरियंस के थ्रू। जैसे ईमानदारी, बहुत बार होता है ना ईमानदार प-, बच्चे होते हैं या ईमानदार लोग होते हैं। ऑनेस्टी, अगर सेंटेंस में आपको ऑनेस्टी या फिर ईमानदार ऐसा वर्ड आ रहा है जिससे वो भाव पता चल रहा है कि ईमानदार है करके, तो ये एक हमारा Abstract noun है। जैसे और होते हैं प्यार, लव, चोरी, थेफ्ट, घृणा, हेट, वक्त, टाइम, सोच, थिंकिंग, भावनाएं, फीलिंग्स, गणित, मैथमेटिक्स, उम्मीद, एक्सपेक्टेशंस। तो ये थे हमारे आज के फाइव ऐसे Noun जो बच्चों को बहुत डिफिकल्ट लगते थे। तो आज की इस वीडियो में मैंने आपको उसकी ट्रिक ये बताई कि उसे पहचानते कैसे हैं और साथ ही में मैंने उनकी टाइप्स भी बताए, ताकि अगर आपसे कोई अभी पूछे भी तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कि ये कौन से टाइप का Noun है। So if you want to learn and speak English fluently, so please do subscribe to my channel and watch my all videos.